नमस्कार दोस्तों, buy sell signal software में आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं। आज हम चेक करेंगे हमारा software का परफॉर्मेंस, आज और कल उसने क्या परफॉर्मेंस दिया है, software एग्जैक्टली वर्क कैसे करता है। आइए देखते हैं। software में अगर गलत सिग्नल मिले तो उसको इग्नोर करना चाहिए, क्योंकि आपको पता होगा जब साइडवे मार्केट होगा तब कोई भी software आपको buy and sell, buy sell, buy sell करके आपको कंफ्यूज कर देता है। पर यहाँ आपको गलत सिग्नल को ज़्यादा से ज़्यादा इग्नोर करने की software कोशिश करता है। जैसे मैं आपको कोई एग्जांपल दिखा दूँ, यहाँ वेदांता का लाइव चार्ट आपके सामने चल रहा है। यहाँ आपको देखना है, ये बाई सिग्नल का एग्जांपल लेते हैं। ये बाई सिग्नल हमारा परफेक्ट ट्रेड है। क्यों परफेक्ट है, उसका रीज़न ये है कि बाई सिग्नल के बैक में एक ऊपर की साइड का ब्लू एरो लगा था, इसलिए ये बाई सिग्नल परफेक्ट ट्रेड था। तो आपको अगर बाई के बैक में ऊपर की साइड का एरो मिलता है तो बाई में ट्रेड करना चाहिए और परफेक्ट है। हमारा डबल सीट से भी वेरीफाई करते हैं। डबल सीट में क्या वेरीफाई करना होता है, जैसे कि यहाँ बाई सिग्नल हमें मिला है, बाई सिग्नल पर ही हम सेक, सेकंड सीट में जाएंगे। सेकंड सीट में हमें चेक करना होता है कि ये सभी राउंड है वो ऑलमोस्ट सभी ग्रीन में है, नीचे की दोनों पट्टी ग्रीन में बनी हुई है। दूसरी यहाँ ये वाइट कलर की जो लाइन बनी है उनसे क्रॉस आउट उसको ऊपर की तरफ बंद हो गया है, मतलब कि ये डबल सीट से वेरीफाइड ट्रेड बना है। दूसरा वेरिफिकेशन सेल में देख लेते हैं कि यहाँ सेल एक सिग्नल बना है, ये सेल भी परफेक्ट ट्रेड है। क्यों परफेक्ट है, उसका रीज़न ये है कि सेल के बैक में एक कैंडल के पहले ही मैं चार्ट को जूम करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि सेल सिग्नल के एक कैंडल पहले ही उसने एक डाउन साइड ब्लू एरो लगाया था, इसलिए सेल सिग्नल परफेक्ट था। अगर ये एरो नहीं होता तो सेल में काम नहीं करते। दूसरा वेरिफिकेशन हम चेक करेंगे सीट नंबर टू में, यहाँ सभी कंडीशन मैच हो गई है। देख लीजिए तो सभी राउंड रेड में बने हैं पर इतना श्योरिटी नहीं है, तो मतलब कि ये 80% सिग्नल नीचे गिरने की संभावना है, तो इतना ज़्यादातर नीचे नहीं रह पाएगा। तो इसमें ट्रेड करिए पर तुरंत टारगेट लगाकर एग्जिट कर लीजिए। दूसरा कोई चेक करते हैं, जैसे कि टीवीएस मोटर, यहाँ देखिए बाई सिग्नल बना है, परफेक्ट ट्रेड है। क्योंकि क्यों परफेक्ट है, क्योंकि बाई के बैक में देखिए एक ऊपर की साइड का ब्लू कंफर्मेशन एरो लगा है। आगे जाकर software का काम खत्म नहीं होता है। यहाँ आपको बोला गया था कि कंटिन्यू होल्ड रखिएगा, मार्केट और ऊपर जाएगा। यहाँ देखिए तो उसने आगे जाकर आपको बोला गया था। दूसरा वेरिफिकेशन के लिए हमने बोला है कि सेकंड सीट को वेरीफाई करना है। जैसे कि हम जाकर चेक करते हैं तो यहाँ देखिए डबल सीट से वेरीफाई ट्रेड है। इसमें लॉन्ग टर्म आप रुक सकते हैं। जैसे कि यहाँ सभी ग्रीन बना हुआ है, साथ में ये ट्रेड लाइन है वो मेन है, ट्रेड लाइन को क्रॉस कर कर ऊपर चढ़ गया है, मतलब कि क्रॉस आउट हो गया है। यहाँ दोनों पट्टी भी ग्रीन में बनी है, मतलब कि ये दोनों सीट से वेरीफाई ट्रेड था और इसके अंदर आपको कंटिन्यू रुकना है और कंटिन्यू आपको बोलता भी रहेगा ये और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए।
तो इसी तरह software में काम करते हैं। हम इस चैनल पर आपको फ्री में कुछ ना कुछ लाइव कर कर आपको सिग्नल प्रोवाइड करते हैं, इसलिए चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। धन्यवाद दोस्तों।